नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, तेरहवां किस्त नहीं मिलने का एक ये भी रीजन है दोस्तों कि बहुत सारे किसान भाइयों का जो है पीएफएमएस या फिर बैंक का जो स्टेटस है वहां पे शो हो रहा है दोस्तों, farmer record has been rejected by PFMS या फिर बैंक। आखिर इसका मतलब क्या है दोस्तों? और इसके साथ जो रीजन देखने को मिल रहा है दोस्तों, ज्यादातर लोगों का यही रीजन है कि उनका जो बैंक है दोस्तों वो डीबीटी से लिंक नहीं है, यानी कि आधार कार्ड जो है दोस्तों वो डीबीटी इनेबल्ड नहीं है उनका, ठीक है। मेन रीजन यही दिख रहा है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों आप सभी किसान भाइयों को यही बताने वाला हूं और इसी चीज का सॉल्यूशन देने वाला हूं कि अगर आपका भी स्टेटस में शो कर रहा है कि आपका farmer record has been rejected by PFMS और उसका जो रीजन दिया गया दोस्तों वो दिया गया है आप सभी लोगों का आधार कार्ड में डीबीटी का जो फैसिलिटी है वो इनेबल नहीं है दोस्तों। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, अगर आपको भी तेरहवां किस्त नहीं मिला है ना तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देके देख लीजिएगा और जिन जिन लोगों का ये प्रॉब्लम है दोस्तों उनको बता दीजिएगा कि उनको क्या करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी लोगों को पता ही होगा दोस्तों कि 27 फरवरी 2023 को तेरहवां किस्त जारी किया गया है, लेकिन दोस्तों बहुत सारे किसान भाई जो हैं इस बार वंचित रह गए हैं, उनको पैसा नहीं मिलेगा दोस्तों। और उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मल्टीपल रीजन है दोस्तों कि क्यों नहीं पैसा मिलेगा। उसमें एक बहुत बड़ा ये रीजन है दोस्तों कि उनका जो पीएफएमएस स्टेटस होता है, स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों, पीएफएमएस बैंक स्टेटस जो होता है वहां पर उनका farmer record has been rejected option देखने को मिल रहा है और बगल में वहां पर रिजेक्शन रीजन भी देखने को मिल रहा है कि आखिर ये रिजेक्ट क्यों किया गया है और उसके लिए डीबीटी ना, लिंक ना होना ये सबसे बड़ा रीजन देखने को मिल रहा है दोस्तों। बहुत सारे लोगों का यही कमेंट आ रहा है। इस कंडीशन में दोस्तों आपको क्या करना होगा, क्या आपको पैसा मिलेगा, तेरहवां किस्त आपको मिलेगा, इसके बाद जितने भी सारे किस्त आने वाले हैं ये इसका पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको क्या करना होगा। डर लग रहा है ना कि पैसा नहीं मिलेगा, तो घबराना नहीं है दोस्तों। आज की इस वीडियो में कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि आपको करना क्या पड़ेगा। देखिए दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जब आप अपना बेनिफिशियरी स्टेटस चेक करेंगे दोस्तों तो वहां पे आप सभी लोगों को जो भी डिटेल देखने को मिलता है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं PFMS bank status farmer record has been rejected by PFMS या फिर बैंक। इसके बगल में दोस्तों रीजन क्या दिया जाता है, ज्यादातर लोग यहाँ पे भी मल्टीपल रीजन दिए जाते हैं दोस्तों कि आप एक इनकम टैक्स के पेई हैं, इनकम टैक्स भरते हैं आप, उसके लिए आपको रिजेक्ट कर दिया गया है, या फिर आपका बैंक में आधार कार्ड लिंक नहीं है इसके लिए कर दिया गया, मल्टीपल रीजन है। लेकिन ज्यादातर जो कॉमन रीजन है दोस्तों वो यही दिया जाता है कि U I D is disable for DBT, यानी कि जो आपका आधार कार्ड है दोस्तों उसमें ये फैसिलिटी आपने इनेबल किया ही नहीं है, ठीक है, उसको चालू ही नहीं किया डीबीटी का फैसिलिटी आधार कार्ड से। इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं contact your bank to link Aadhaar with account, यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है दोस्तों। यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों कि अगर आपका भी यही स्टेटस शो कर रहा है कि आपका भी farmer record has been rejected देखने को मिल रहा है, रीजन दिख रहा है कि आपका जो है दोस्तों डीबीटी में कुछ प्रॉब्लम है, इस कंडीशन में दोस्तों आपके पास दो ऐसे सॉल्यूशन है जिसके बारे में मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा। अगर ये प्रॉब्लम है दोस्तों तो आपके पास दो सॉल्यूशन देखने को मिलते हैं। पहला सॉल्यूशन ये है दोस्तों कि अगर पॉसिबल है तो आप अपने बैंक विजिट कीजिए, वहां पर जाइए, अपने आधार कार्ड को वहां पर शो कीजिए, आधार कार्ड जमा कीजिए और बताइए कि जो मेरे पास बैंक अकाउंट है, चाहे किसी भी बैंक में अकाउंट हो आपका, वहां पर जाने के बाद अपना बैंक अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक कराइए और उनसे रिक्वेस्ट कीजिए बैंक के कर्मचारी से कि आपका जो एनपीसीआई से लिंक होना चाहिए वो अभी लिंक नहीं है, डीबीटी का पैसा नहीं आ रहा है, रुक रुक गया है मेरा पैसा, इसलिए इस अकाउंट को डीबीटी से लिंक कर दिया जाए, तो वो कर दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। लेकिन बहुत सारे किसान भाई दोस्तों बैंक नहीं जा पाते हैं किसी भी कारणवश से, तो उनके लिए क्या ऑप्शन है, वो घर बैठे कैसे इस, इस चीज़ को करेंगे? तो दोस्तों मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा, दूसरा ये ऑप्शन है आपके पास, दूसरा सॉल्यूशन ये है दोस्तों कि अगर आपको भी ये प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों तो आपको एक नया बैंक अकाउंट ओपन कराना होगा। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक बहुत ही अच्छा इसके लिए माना जाता है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में अगर आप ऑनलाइन घर बैठे अकाउंट ओपनिंग करते हैं दोस्तों तो वहाँ पे एक वहाँ पे ऑप्शन दिया जाता है कि ये जो अकाउंट अभी आप बना रहे हैं क्या इसमें आप डीबीटी का पैसा लेना चाहते हैं, तो वहाँ पे यस कर देंगे दोस्तों। तो जितने भी सारे मेरे डीबीटी के जितने भी सारे, चाहे वो pm kisan हो, चाहे किसी का किसी योजना का भी जो पैसा है दोस्तों जो कि डीबीटी के माध्यम से भेजा जाता है, सभी उस अकाउंट में आना शुरू हो जाएगा दोस्तों। तो ये कर लीजिएगा। अगर बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि घर बैठे हम इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में जीरो बैलेंस का कोई चार्ज नहीं है दोस्तों, कोई फी नहीं है, कोई पेनल्टी नहीं है, कोई चार्जेज नहीं है दोस्तों, अगर इस अकाउंट को ओपन कराना चाहते हैं दोस्तों इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में, तो उसका वीडियो मैं जल्द ले आऊंगा अगर ज़्यादा लोगों का कमेंट आता है तो। इसलिए कमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो बेशक कमेंट कर दीजिएगा कि हाँ मुझे चाहिए वीडियो कि कैसे हम घर बैठे सही तरीके से डीबीटी को कैसे लिंक कर सकते हैं, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं दोस्तों, तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों अभी अभी आप सभी लोगों में दो सॉल्यूशन बताए हैं इस प्रॉब्लम के रिगार्डिंग। आई होप आज का ये वीडियो आप सभी किसान भाइयों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और झटपट इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.